नमस्ते, मैं हूं अभिनय आकाश और आप देखना शुरू कर चुके हैं Prabhasakshi का बेहद ही खास कार्यक्रम History Revisited. आज की कहानी एक ऐसे राजकुमारी की जिसकी शादी पूरी दुनिया में करीब 750 मिलियन लोगों ने टीवी पर लाइव देखी थी और जब उसकी मौत हुई तो 2.5 बिलियन लोगों ने उसकी मौत के आखिरी सफर को लाइव देखा था। वो अपने वक्त की सबसे खूबसूरत लड़कियों में से एक थी। वो वेल्स की राजकुमारी थी। वो ग्रेट ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के बेटे के होने वाले राजा चार्ल्स की पत्नी थी। हम डायना की बात कर रहे हैं, वह डायना जिसके प्रेम प्रसंग शादी से पहले ही चर्चित रहे। 31 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को डायना की एक सड़क हादसे में मौत हो गई थी। उस हादसे के समय वह एक कार में अपने प्रेमी के साथ थी। डायना की मौत हादसा थी या साजिश, आज तक किसी को पता नहीं चल पाया। जब तक वह जिंदा रही तब तक दुनिया भर के तमाम लोग उनके लाइफस्टाइल, उनके अफेयर के बारे में बात करते रहे। लेकिन जब डायना मरी तब भी उसके सामने इतनी कहानियां छोड़ गई जो आज भी दुनिया भर के कई देशों की तमाम एजेंसियां उनकी मौत का सच जानने में जुटी हैं। शुरुआती सफर। डायना फ्रांसिस स्पेंसर का जन्म 1 जुलाई 1961 को नॉरफोक के सेंड्रिंगम में पार्क हाउस में हुआ। वो अल्थ्रोप के विजकाउंट और विजकाउंटेस की सबसे छोटी संतान थी। स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद डायना ने लंदन में कभी दाई के रूप में तो कभी कुक के रूप में काम किया। धीरे धीरे ऐसी अफवाहें फैलने लगी कि प्रिंस ऑफ वेल्स चार्ल्स के साथ उनकी दोस्ती से कुछ अधिक है। मीडिया में बातें सुर्खियों में रही, जिसकी वजह से डायना को अपना काम तक छोड़ना पड़ा। इंग्लैंड के शाही परिवार ने इन अटकलों पर लगाम लगाने की कोशिश की, लेकिन सारे प्रयास विफल साबित हुए। डायना और राजकुमार चार्ल्स की शादी। 24 फरवरी 1981 को डायना और प्रिंस ऑफ वेल्स की सगाई की पुष्टि हो गई। बताया जाता है कि उस वक्त डायना की अंगूठी की कीमत लगभग 30,000 पाउंड थी, जिसमें एक नीलम और 14 हीरे जड़े थे। डायना की शादी 29 जुलाई 1981 को राजकुमार चार्ल्स से हुई। टेलीविजन पर उस वक्त इस शाही शादी को लाखों लोगों ने देखा, जबकि इसे देखने के लिए कैथेड्रल से लेकर बकिंघम पैलेस तक के सामने 6 लाख लोग जमा हुए। डायना अपने पति से 13 साल छोटी थी। शादी के बाद डायना 3 साल में 2 बच्चे राजकुमार विलियम और राजकुमार हैरी की मां बनी। समाज सेवा के कामों के लिए जनता में लोकप्रिय रही। डायना जल्द ही शाही परिवार की अपनी जिम्मेदारियों में व्यस्त हो गईं। वो नर्सरी, स्कूलों और अस्पतालों में लोगों से मिलने जाती रहीं। वो बड़ी सहजता से लोगों से जुड़ जाती थी, जिस कारण उन्हें काफ़ी पसंद किया जाने लगा। राजकुमारी डायना समाज सेवा के अपने कामों के लिए जनता में लोकप्रिय रही। एड्स बीमारी से पीड़ित लोगों की दशा को सार्वजनिक चर्चा का विषय बनाने के पीछे राजकुमारी डायना का बड़ा हाथ रहा है। उन्होंने इससे जुड़े पूर्वाग्रहों को दूर करते हुए एड्स पीड़ितों से सार्वजनिक रूप से हाथ भी मिलाया, ताकि ये संदेश दे सके कि एड्स छूने से नहीं फैलता है। डायना के मदर टेरेसा से भी काफी अच्छे संबंध रहे। दरार की खबरें और फिर बात तलाक तक पहुंची।
1990 के दशक में पति पत्नी के बीच दरार की खबरें आने लगी और दोनों की अलग अलग जिंदगियों के बारे में लोग जानने लगे। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत के दौरे पर आई डायना ने प्यार की निशानी कहे जाने वाले ताजमहल के सामने अकेले बैठकर ही तस्वीरें खिंचवाई। उन्नीस सौ पंचानवे में बीबीसी को दिए एक इंटरव्यू में उन्होंने अपने डिप्रेशन, प्रिंस चार्ल्स से शादी टूटने और शाही परिवार से अपने तनावपूर्ण संबंधों पर खुलकर बात की थी। डायना और चार्ल्स का तलाक 28 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को हुआ। कैसे हुई थी मौत? साल उन्नीस सौ संतानवे में जब 31 अगस्त को डायना पेरिस में उद्योगपति मोहम्मद अल फयाद के बेटे डोडी अल फयाद के साथ डिनर करके निकली, दोनों की कार एक एक्स, का एक्सीडेंट हो गया। इस हादसे में उनकी मौत हो गई। डायना के तलाक के बाद उनके अफेयर की खूब खबरें उड़ी, इसलिए पत्रकार उनका पीछा करते थे। बताया जाता है कि उस दिन भी एक पत्रकार डायना की गाड़ी का पीछा कर रहे थे। इनसे बचने के लिए ही ड्राइवर गाड़ी तेज चला रहा था, इसी वजह से गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। जांच और हकीकत। प्रारंभिक जांच में यह बात सामने आई कि ड्राइवर हेनरी पॉल ने आठ पैक शराब पी थी। वह तय मात्रा में बहुत ज्यादा थी। हालांकि दूसरी रिपोर्ट में छह पैक की बात सामने आई। ग्यारह ज्यूरी की कमीशन बनाई जाती है। दस साल बीत जाते हैं पूरी इन्वेस्टिगेशन को पूरा करने में। इन दस सालों में ज्यूरी ने फ्रांस, नाइजीरिया, केनिया और ऑस्ट्रेलिया जाकर करीब ढाई सौ लोगों से बात की थी। पूरी जांच में करीब दो करोड़ डॉलर खर्च हुआ। कमीशन के फैसले में इसे रोड एक्सीडेंट कहा गया। ड्राइवर ने शराब पी रखी थी, गाड़ी की रफ्तार तेज थी और कंट्रोल खोने से हादसा हुआ। कई थ्योरी आई सामने। थ्योरी नंबर वन, ये एक्सीडेंट नहीं है और Princess Diana की मौत साजिश है। उन्हीं की अपनी फैमिली शाही परिवार में रची गई, ऐसे दावे डोडी अल फयाद के पिता की तरफ से किए गए, जिसके पीछे दलील दी गई कि डोडी अल फयाद के साथ राजकुमारी डायना के रिश्ते थे। पेरिस दौरे के दौरान डायना के प्रेग्नेंट होने की खबर भी आई। दोनों शादी करने वाले थे। यह बात ब्रिटेन के शाही परिवार को पसंद नहीं आई। शाही परिवार की गरिमा को बनाए रखने के लिए कत्ल की यह थ्योरी सामने आई। थ्योरी नंबर टू, कहा जाता है कि ब्रिटेन की खुफिया agency military intelligence section six M I six को यह काम सौंपा गया था। गाड़ी चलाने वाला ड्राइवर हेनरी पॉल कोई और नहीं बल्कि एम आई सिक्स का एजेंट था। हादसे के वक्त उसके अकाउंट में बहुत ज़्यादा पैसे थे। यह भी आज तक पता नहीं चल सका कि उसके पास इतने पैसे कहाँ से आए थे। किसकी है दूसरी कार? जब डायना की मौत हुई की जांच हुई तो पता चला कि डायना जिस गाड़ी में बैठी थी उसे सफेद रंग की फिएट से टक्कर मारी गई। डायना की कार पर उसके निशान भी थे। गाड़ी का इस्तेमाल करके ही एक्सीडेंट किया गया। घटना के बाद वह कार गायब हो गई। यह गाड़ी आज तक नहीं मिली। सीसीटीवी फुटेज गायब। ये एक बड़ा सवाल है कि कहाँ चली गई सीसीटीवी की रिकॉर्डिंग। जहां पर हादसा हुआ वहां दस कैमरे लगे थे, लेकिन किसी भी कैमरे में किसी भी एक्सीडेंट की कोई भी रिकॉर्डिंग नहीं मिली। यह खुलासा ब्रिटेन के एक बड़े अखबार ने भी की थी। सीट बेल्ट नहीं बांधी थी। यह बात सामने आई कि जब कार का एक्सीडेंट हुआ उस वक्त डोडी और डायना ने सीट बेल्ट नहीं बांधी हुई थी। पहले यह खबर आई थी कि हो सकता है कि सीट बेल्ट के साथ छेड़छाड़ हुई हो। बाद में फ्रांस पुलिस ने पाया कि गाड़ी के सीट बेल्ट काम कर रहे थे। एक्सीडेंट के बाद पेरिस एम्बेसी के एम्बेसडर प्रिंस चार्ल्स को डायना की मौत की जानकारी फोन करके बताते हैं। कहा जाता है कि क्वीन एलिजाबेथ शाही परिवार की परंपरा को उस दिन भी जारी रखती हैं और वो आम दिन की भांति ही अगली सुबह बहुत ही नॉर्मल व्यवहार कर रही थी।
बीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार क्वीन नहीं चाहती थी कि प्रिंस चार्ल्स पेरिस जाएं। राजकुमारी डायना का कहना था कि मैं एक स्वच्छंद महिला हूँ, बहुत से लोगों को मेरा स्वतंत्र रहना पसंद नहीं है, लेकिन मैं ऐसी ही हूँ। कहीं ना कहीं उनका यह कहना साफ प्रमाणित करता है कि डायना राज परिवार के नियम कानूनों से त्रस्त आ चुकी थी, उनसे आज़ादी चाहती थी, लेकिन शाही परिवार द्वारा लागू आचार संहिता, नियम और कानूनों को तोड़ना राजकुमारी के लिए संभव नहीं हो पा रहा था, जिसके परिणामवश उनका वैवाहिक जीवन पूरी तरह से उलझ गया। आम लोगों से मिलना उन्हें बेहद पसंद था। कहा जाता है कि जब डायना की शव यात्रा निकली तो उस रास्ते पर 10 लाख से ज़्यादा लोगों की भीड़ उन्हें अलविदा कहने उमड़ी थी। बहरहाल राजकुमारी डायना की मौत के दो दशक से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है, लेकिन उनकी मौत को लेकर तमाम तरह की थ्योरी आज भी जिंदा है और अपने साथ कई सवालों को लिए इस गुत्थी के सुलझने के इंतजार में है। तो आज हमने लेडी डायना की कहानी का पूरा विश्लेषण किया। आज के लिए दे इजाज़त और ऐसे रिपोर्ट्स को देखने के लिए Prabhasakshi के साथ लगातार बने रहें। वीडियो को देखने के लिए फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो करें, यूट्यूब पर Prabhasakshi को सब्सक्राइब करें।